laal singh chaddha review Bollywood superstar Aamir Khan और Kareena Kapoor Khan की most awaited film laal singh chaddha आज यानी 11 अगस्त को सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है। इस फिल्म का ट्रेलर सामने आने के बाद से ही फिल्म को लेकर लोगों में क्रेज बना हुआ है। हालांकि इस दौरान जमकर बॉयकॉट का भी सामना करना पड़ा है। आपको बता दें कि इस फिल्म में अभिनेत्री मोना सिंह, साउथ स्टार नागा चैतन्य और मानव विज भी भूमिकाओं में है। इस फिल्म का निर्देशन अद्वैत चंदन ने किया है। laal singh chaddha review Aamir Khan ने फिर से जीता सबका दिल। क्रिटिक ने फिल्म को बताया एक मास्टरपीस। कैसी है फिल्म laal singh chaddha की कहानी पंजाब के लड़के laal singh chaddha Aamir Khan की है, जो दिव्यांग है और बिना सहारे के चल नहीं सकता है। उसकी मम्मी मोना सिंह उसका लगातार हौसला बढ़ाती है कि वह दूसरों से कम नहीं है और वह भाग सकता है। लाल की मुलाकात रूपा से होती है और एक घटना के बाद वह भागने लगा है। फिल्म के जरिए भारतीय इतिहास के कई घटनाक्रम को दिखाया गया है। देश की आजादी हो, सिखों के खिलाफ हुई हिंसा हो, फिल्म बेहतर तरीके से इन घटनाओं को दिखाती है। पर्दे पर Aamir Khan को कोई मुकाबला नहीं है। ऐसे लगता है कि जैसे ये रोल उनके लिए ही बना हो। आमिर की रीढ़ बनी है करीना और उनकी ऊर्जा कमाल की है। laal singh chaddha वो फिल्म है जो आपको पकड़ के रखती। लंबे समय बाद ऐसी फिल्म रिलीज हुई है जो अपनी कहानी के दम पर आगे बढ़ती है। अतुल कुलकर्णी द्वारा इसकी कहानी लिखी गई है। जो कह रहे थे कि फॉरेस्ट गंप देखी है तो laal singh chaddha क्यों देखें, उन्हें ये फिल्म बताती है कि रीमेक जब परफेक्शन के साथ बनाई जाती है तो एक नई कहानी जन्म लेती है। सिनेमाघर से बाहर आने के बाद दर्शकों के दिमाग में ठहरने वाली कहानी है laal singh chaddha. उमैर संधू ने फिल्म का बताया मास्टरपीस। यूएई स्थित फिल्म समीक्षक उमैर संधू ने सोशल मीडिया पर laal singh chaddha की पहली समीक्षा साझा की, जो सोशल मीडिया पर काफी अटेंशन ग्रैब कर रहा है। उमैर ने ट्विटर पर अपना रिएक्शन देते हुए फिल्म को पाँच में से चार स्टार्स दिए हैं। ट्विटर पर अपना रिएक्शन शेयर करते हुए उमैर ने लिखा, कुल मिलाकर Aamir Khan की फिल्म laal singh chaddha एक मास्टरपीस है, एक शानदार फिल्म जो आपके दिल में रहती है और स्क्रीनिंग खत्म होने के बाद भी आपकी यादों में बनी रहती है। एक शानदार फिल्म जो हिंदी सिनेमा में आपका विश्वास मजबूत करती है। ये बात सच है कि laal singh chaddha को अंग्रेजी फिल्म फॉरेस्ट गंप का हिंदी संस्करण कहा जाएगा, लेकिन अतुल कुलकर्णी द्वारा लिखी गई ये फिल्म उस अंग्रेजी फिल्म से काफी अलग है। laal singh chaddha को सेंसर बोर्ड ने यूए सर्टिफिकेट दिया है। इसके अवधि दो घंटे तैतालीस मिनट और पचास सेकंड है। laal singh chaddha रिलीज से पहले सोशल मीडिया पर यूजर्स के निशाने पर है। Aamir Khan के पुराने बयानों को आधार बनाते हुए यूजर्स फिल्म को बॉयकॉट करने की भी मांग कर रहे हैं। Aamir Khan ने इस पर कहा है कि उन्हें इस बात का बेहद दुख है, वह कभी किसी का दिल नहीं दिखाना चाहते हैं।